Hello everyone, welcome to HN Adhyayan. So आप सभी कैसे हैं? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप सबकी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही होगी, जोरों शोरों से चल रही होगी, because आप सबको पता है कि नेट एग्जाम जो है वो दिसंबर में है, ठीक है। सो अगर हम बात करते हैं पीएचडी एंट्रेंस की तो डेफिनेटली आप सब देख रहे होंगे बहुत सारे पीएचडी के फॉर्म्स आ रहे हैं और अभी आने वाले टाइम में और भी पीएचडी के फॉर्म्स आने वाले हैं, तो आपके लिए वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ अगर आप ASSISTANT PROFESSOR के लिए भी प्रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है, तो आपके लिए ये सेशंस भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपका RESERCH METHODOLOGY सभी में कॉमन है, चाहे वो नेट की बात करती हूँ, चाहे वो पीएचडी की बात करूँ या फिर एपी मतलब ASSISTANT PROFESSOR के एग्जाम के लिए भी ये सेशंस इंपॉर्टेंट है। ऑलरेडी मैंने दो सेशंस ले लिए थे, ठीक है। सो पहला सेशन ऑलरेडी हो चुका है, सेकंड सेशन भी हो चुका है हमारा RESERCH METHODOLOGY में। डेली हम पाँच क्वेश्चंस को कर रहे हैं, पाँच क्वेश्चंस हर एक पार्ट में कंप्लीट कर रहे हैं, सो that आपका इस तरीके से थर्टी प्लस क्वेश्चंस का टारगेट कंप्लीट हो जाए। तीस प्लस क्वेश्चंस का मेरा टारगेट है कि आप सबका ये कंप्लीट होना चाहिए, तो थर्टी प्लस, अ, क्वेश्चंस को हम टारगेट फुली कंप्लीट करेंगे अपने सेशंस में। टाइमिंग हमारा डेली बेसिस पे रहता है टू पी एम, दो बजे मैं लाइव आती हूँ डेली बेसिस पे, तो आप लोग मुझे, अ, ज्वाइन कर सकते हैं, मेरे सेशंस को, अ, ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए आप यहाँ पे वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा सो that आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आती रहे हमारे, अ, जो भी कोर्सेज हैं या जो भी सेशंस हो रहे हैं उसके लिए। बेल आइकन को ज़रूर हिट करिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन आ जाए, ठीक है। और देखिए हमारे बहुत सारे कोर्सेज स्टार्ट होने वाले हैं। अगर मैं बात करती हूँ फर्स्ट अगस्त से जो क्लास स्टार्ट हो रही है वो दिसंबर के लिए हो रही है। दिसंबर के लिए अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर पेपर वन, तो यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा, आ, सारी कुछ लाइव बैचेस वगैरह सारी फैसिलिटीज़ आपको मिल रही है। अगर मैं डाउट क्लियरिंग सेशंस की बात करती हूँ, टेस्ट सीरीज की बात करती हूँ, लाइव डाउट सेशंस की बात करती हूँ, PYQs, मॉक टेस्ट, सब कुछ आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे होने करवाने वाली हूँ मैं ऑफकोर्स, और वो भी बहुत ही अफोर्डेबल प्राइसेस में, मात्र फोर नाइन नाइन में, ठीक है। अब, अब बात करते हैं हम इसके ऊपर भी डिस्काउंट की। तो अगर मैं बात करूँ बीस परसेंट डिस्काउंट की, एक ऑफर है जो कि आप, आपको यहाँ पर आप अवेल कर सकते हैं। बेसिकली ट्वेंटी परसेंट इस पे भी, फोर नाइन नाइन पे भी ट्वेंटी परसेंट आप ऑफ ले सकते हैं अगर आप चाहें तो। और, आ, अगर आप एक रेफरल कोड को यूज करेंगे तो, ठीक है, आपको यहाँ पे ना, अ, जो वेबसाइट है या फिर आपका एप्लीकेशन है तो वहाँ पे आपको ना कूपन कोड अप्लाई करने के लिए बोला जाएगा। तो अगर आप पी के नाइन्टी थ्री को अप्लाई करते हैं सभी कोर्सेज के लिए, पी के नाइन्टी थ्री के लिए नाइन्टी थ्री को अप्लाई करते हैं So you will get twenty percent off, बीस परसेंट ऑफ मिलने वाला है। और आपको जितने भी कोर्सेज रहेंगे, बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं मैम बायलिंगुअल रहेगा या नहीं रहेगा, तो यस डेफिनेटली बायलिंगुअल रहने वाला है, हिंदी और इंग्लिश। तो हिंदी और इंग्लिश दोनों ही स्टूडेंट्स को मैं यहाँ पर पढ़ाने वाली हूँ फर्स्ट ऑफ अगस्त से, ठीक है। जो भी कि हमारा लाइव होगा, रिकॉर्डेड भी चला जाएगा। पीएचडी एंट्रेंस के लिए भी बहुत सारे बैचेस हमारे स्टार्ट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो उसमें भी आपको class notes Hindi English medium में मिल जाएगा, तो आप लोग चेकआउट कर सकते हैं एप्लीकेशन को भी और वेबसाइट को भी। HN ADHYAYAN अगर आप टाइप करेंगे तो आपको एप्लीकेशन में मिल जाएगा और आप वेबसाइट को भी चेकआउट कर सकते हैं। दोनों ही केसेस में आपको डिफरेंट डिफरेंट जो कोर्सेज हैं हमारे ASSISTANT PROFESSOR के लिए अलग कोर्सेज है, तो सबके कोर्सेज आपको मिल जाएंगे, तो आप वहां पे देख सकते हैं, ठीक है। चलिए बाकी की जो इन्फॉर्मेशन रहेगी वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको, डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। Who was the author of the name method in the social science. अगर हम बात करते हैं मेथड इन सोशल साइंस नामक पुस्तक के लेखक कौन थे, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये है, पुस्तक का नाम है रिसर्च में, जो कि आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है। और मैं आपको कहूं तो बहुत सारे एंट्रेंस एग्जाम में, पीएचडी के एंट्रेंस एग्जाम में ये क्वेश्चन आया हुआ है प्रीवियस में, ठीक है, प्रीवियस ईयर्स में डिफरेंट डिफरेंट पीएचडी के क्वेश्चंस में आया है, जैसे इग्नू के में आया था ये वाला क्वेश्चन। तो मेथड्स इन सोशल रिसर्च, तो अगर हम बात करेंगे क्वेश्चन की तो इसके अकॉर्डिंगली आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा आपका गुडी एंड हैट, ठीक है। गुडी एंड हैट ने ये वाला जो है मेथड ऑफ सोशल रिसर्च दिया था। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं, सोशल, सोशल ना गुड है, सोशल क्या है, गुड है, ना कि वो बैड है, ठीक है। तो जैसे ही आपको समझ आएगा सोशल क्या है, गुड है, हम सोसाइटी के साथ कनेक्ट करते हैं, सोशल होते हैं, तो वो हमारे लिए क्या है, वो गुड है ना। तो आंसर समझ में आ गया, सोशल गुड, सिंपल सी बात है। हम ना ट्रिक्स भी समझेंगे कैसे हम याद कर सकते हैं कॉन्सेप्ट को, क्योंकि बहुत सारी लर्निंग चीजें होती है, लर्निंग के टॉपिक्स होते हैं, तो हमें इजीली कैसे याद करना है मेमोनिक्स के थ्रू, ठीक है, वो भी हम कंप्लीटली करेंगे, जैसे ट्रिक्स के थ्रू याद करने की कोशिश करेंगे, वो सब चीजें हमारी क्लासेस में होती रहेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, what is the name of the conceptual framework in which the research is carried out, जहां पर रिसर्च को बनाया जाता है, ठीक है, research hypothesis, synopsis of the hypothesis, research sorry research paradigm या फिर रिसर्च डिजाइन। तो शोध की परिकल्पना, शोध का संचार, शोध की प्रतिमान या फिर शोध डिजाइन। सो अगर मैं बात करती हूँ कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क की, ठीक है, फ्रेमवर्क की बात करते हैं, ब्लूप्रिंट की बात करते हैं, ब्लूप्रिंट की बात करते हैं, फ्रेमवर्क की बात करते हैं, तो वो आपका डिजाइन हो जाता है, ठीक है। देखो प्रतिमान नहीं होगा, पैराडाइम नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे सिनॉप्सिस मतलब प्रॉपर एक रिसर्च के बारे में एक छोटा सा एक पॉइंटर्स मैं बोल सकती हूँ कि पूरा स-, आ, सार, है ना, सार कह सकते हैं उसको। तो स-, आ, हम पूरा सार के बारे में बात नहीं कर रहे, एक रिसर्च है आपकी तो उसमें आपने पूरा सार बता दिया कि आपने ये ये मेथड्स यूज किए थे शॉर्टर वे में, ठीक है, उसको हम कहते हैं synopsis. Next research hypothesis of course होगा नहीं, परिकल्पना की बात तो हुई नहीं, होगी नहीं यहाँ पर, क्योंकि कॉन्सेप्चुअल है, तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा fourth option. Next question, third question को देख लीजिए। Research intent, intends to explore the result of the possible factors of the organization of effective midday meal intervention. देखिए मिड डे मील क्या होता है, जब हम दिन में लोगों को मील प्रोवाइड करें ऑर्गेनाइजेशन में, ठीक है। अब यहाँ पर बोला है रिजल्ट को एक्सप्लोर करना है। सपोज करो कि हमें क्या करना है, भोजन प्रोवाइड किया जा रहा है, हमारा एक उद्देश्य है कि हम उसके परिणाम का पता करें, उसके रिजल्ट का पता करें, तो हम कौन सी रिसर्च मेथड को यूज करेंगे, कौन सा अप्रोप्रिएट है, क्या वो डिस्क्रिप्टिव है मतलब वर्णनात्मक है, हिस्टोरिकल ऐतिहासिक है, एक्सपोस्ट है, पूर्व कार्य है, या फिर एक्सपेरिमेंटल है, प्रयोगात्मक हो गया, ठीक है। सो कौन सा यहाँ पर रिसर्च है जो बेस्ट है? अगर मैं यहाँ पर देखूँ, यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका थर्ड ऑप्शन, that is पूर्व कार्य प्रतिबंध, क्योंकि ये इफेक्ट से कॉजेस को निकालता है। अब ये इफेक्ट से कॉज क्या होता है, ठीक है, आपने वो रिसर्च कंप्लीट कर ली है, जैसे मैंने मिड डे मील यहाँ पर इंटरवेंशंस हो चुके हैं, खाना प्रोवाइड हो रहा है लोगों को, अब उसका रिजल्ट देखना है हमें, तो वो इंसिडेंट हो चुका है ना, वो चीजें हो चुकी हैं, वो इंसिडेंट, वो पॉइंट हो चुका है, वो जो चीज है वो डन हो चुकी है। अब हम क्या कर रहे हैं, उस पे उसका रिजल्ट को पता कर रहे हैं, ठीक है। उसके रिजल्ट को पता करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक्सपोस्ट फैक्टो रिसर्च लगाएँगे या फिर पूर्व कार्य, अ, मेथड को यूज करेंगे प्रतिबंधित, ठीक है। Next question, fourth question, the main aim of the scientific research in the research field is. Main aim क्या है साइंटिफिक मेथड का? Improve data interpretation, confirm triangulation, introduce new variable या फिर एलिमिनेट स्प्यूरियस रिलेशन। यहाँ पर पूछा है शोध का जो क्षेत्र है उसमें वैज्ञानिक पद्धति का मुख्य उद्देश्य क्या है? डेटा का व्याख्यान में सुधार करना, ठीक है, त्रिकोणीय, अ, की पुष्टि करना, नए चरों का परिचय करना या फिर झूठे संबंधों को खत्म करना। सिंपल सी बात है कि देखिए हमें क्या करना है, हमें साइंटिफिक रिसर्च करनी है। हमें क्या करना है, साइंटिफिक मतलब वैज्ञानिक, सही तरीके से एक्सपेरिमेंट्स करने हैं ताकि हमारा रिजल्ट निकल के आए। तो हम जो भी, जो भी ऐसे संबंध है जो स्प्यूरियस होते हैं, जो गलत संबंध होते हैं, एक तरीके से मैं बोलूँ झूठे बोल सकते हैं, या फिर हम बोल सकते हैं एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा जो वेरिएबल्स आते हैं ना, एक्स्ट्रा जो प्रॉब्लम्स आती है उसको हमें खत्म करना है। उसको हम खत्म करेंगे तभी तो जाके हमारा साइंटिफिक रिसर्च बनेगा, साइंटिफिकली हम रिसर्च कर पाएँगे, ठीक है, वैज्ञानिक तरीके से हम रिसर्च कर पाएँगे, अच्छे तरीके से हम कर पाएँगे। तो इसीलिए यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन बिल्कुल सही माना जाता है। फिफ्थ क्वेश्चन को देख लेते हैं। A researcher is interested in studying the prospects of a particular political party in the urban area, so what tool should be, should he prefer for the study?
यहाँ पर पूछा है शोधकर्ता शहरी क्षेत्र के आ, किसी विषय राजनीतिक दल में संभावनाओं का अध्ययन करने की में रुचि रखता है, तो उस अध्ययन के लिए कौन सा उपकरण पसंद करेगा, ठीक है, कौन सा यहाँ पर स्टडी प्रिफर करेगा। रेटिंग स्केल, इंटरव्यू, ठीक है, इंटरव्यू कर रहा है, रेटिंग स्केल कर रहा है। क्वेश्चनियर क्या होता है, प्रश्नवली, ठीक है, जैसे प्रश्न प्रश्न आप पूछते हैं उसमें। और क्या होता है, स्केड्यूल, स्केड्यूल मतलब होता है आपका अनुसूची। तो अगर मैं बात करती हूँ अर्बन, अर्बन जैसे कि आपको पता है शहरी क्षेत्र होते हैं, ठीक है, तो शहरी क्षेत्र में लोग पढ़े लिखे होते हैं, तो उस केस में हम क्या करते हैं, क्वेश्चन फिलअप कराते हैं रिसर्चर। अब जैसे कि अगर आप शहरी क्षेत्रों में जाओ तो आपको पता है आप मॉल्स में जाते हो कभी, ठीक है, आप आ, वैसे भी आपको कहीं ना कहीं कभी ना कभी जैसे आप चलते फिर चल रहे हो, कहीं जा रहे हो, तो आपको क्वेश्चन फिलअप कराया जाता है ना कि आपको फॉर्म मिलता है, आप वहाँ पे इंट्रोडक्शन एंड ऑल सारी चीजें डालते हो, अपना नेम, अपना फोन नंबर, अपना एड्रेस, देन आपको बोला जाता है कि आप अपना प्रॉपर पूरा क्वेश्चन फिलअप कराओ। तो क्वेश्चन फिलअप कराते हैं ना, तो वो तभी कराते हैं जब आप पढ़े लिखे हो, ठीक है, क्योंकि आप अर्बन एरियाज में तो कहीं ना कहीं आपको पता होगा ना कि आपको कहाँ पे क्या फिल करना है, कहाँ पे क्या नहीं करना है। क्वेश्चन पुटअप होता है according to the research, researcher के अकॉर्डिंगली क्वेश्चन यहाँ पर प्रिपेयर होता है, तो वो क्वेश्चनर में आ जाता है। तो अर्बन एरियाज में हमेशा ध्यान रखना क्वेश्चनर होता है। लेकिन अगर मैं रूरल की बात करती हूँ, क्योंकि वहां पे गांव के क्षेत्र हैं, गांव में लोग पढ़े लिखे नहीं होते हैं, ठीक है, इलिटरेट होते हैं, पढ़े लिखे नहीं होते हैं, तो उस केस में क्या होता है, स्केड्यूल को यूज किया जाता है। स्केड्यूल में क्या होता है, रेस्पोंडेंट, ठीक है, रेस्पोंडेंट यहाँ पे ना ऑलरेडी हायर किया जाता है। रिस्पोंडेंट मतलब कि यहाँ पे एक पर्सन ऐसा हायर किया जाएगा, यहाँ पे बेसिकली रिस्पोंडेंट भी नहीं कह सकते, उसको एन्यूमरेटर कहते हैं, है ना। अगर स्केड्यूल की बात करते हैं तो एन्यूमरेटर उस, उस पर्सन को कह देते हैं एन्यूमरेटर, एन्यूमरेटर, ठीक है। यहाँ पर एन्यूमरेटर, रिस्पोंडेंट तो क्या हो गया, रिस्पोंडेंट मतलब जो आप एक तरीके से आप सभी रिस्पोंडेंट हो जो फिलअप कर रहा है क्वेश्चन को, तो उस केस में रिस्पोंडेंट आ जाता है क्वेश्चनर के केस में। लेकिन स्केड्यूल के केस में यहाँ पर एन्यूमरेटर हायर किया जाता है। एन्यूमरेटर वो होता है जो क्या करता है, क्वेश्चन फिलअप कराता है। जैसे शहरों में जाते हैं, सॉरी गांव में जाके लोगों के हर एक घर में जाके वहां पे लोगों से क्वेश्चन पुटअप करते हैं और वो खुद ही टिक करते हैं अपने अपने हिसाब से, क्योंकि वो पढ़े लिखे नहीं है ना लोग, उनसे अपना व्यू पॉइंट, उनका व्यू पॉइंट ले लिया, ठीक है, उनका व्यू पॉइंट ले लिया और उसके हिसाब से फिर वहां पे वो फिलअप करते हैं। कौन करता है, एन्यूमरेटर। यहाँ पे जो रिसर्च में ना एन्यूमरेटर हायर किया जाता है, वो पर्सन आइडेंटिफाई करता है और देन उसके बाद उसको वो चीजें डिफाइन करता है और उसके हिसाब से फिर क्वेश्चन फिलअप होते हैं। तो यहाँ पर स्केड्यूल में ध्यान रखिएगा एन्यूमरेटर होता है, क्वेश्चनर में हमारा यहाँ पर रेस्पोंडेंट होता है। स्केड्यूल आपका हो जाएगा रूरल के लिए, गांव के क्षेत्रों के लिए, और अर्बन एरियाज के लिए आपका हो जाएगा क्वेश्चनर, ठीक है। होप आपको ये सारे क्वेश्चंस बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, ठीक है, वीडियो को शेयर ज्यादा से ज्यादा करिए, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन आती रहे हमारे कोर्सेज की, हमारे जो भी सेशंस चल रहे हैं यूट्यूब पे उनकी नोटिफिकेशंस आती रहे। Thank you so much everyone.